So hello everyone, I welcome you all to UIS. So आज जो topics we are going to discuss, हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करेंगे, देखो इस सीरीज़ के अंदर जो prelims gyan series है, आ, जो I am trying to cover, जैसे geography, environment और साइंस के जो टॉपिक्स होते हैं, खासतौर से जो रिसर्च में आते हैं। डोंट कंसिडर ये पूरा पूरा डेली बेसिस के टॉपिक्स हैं। इट मीन्स ये आपकी जैसे physics dot O R G या रिसर्च पेपर में आते रहते हैं, अलग अलग जगहों पे ये टॉपिक पब्लिश हुए हैं। तो इट्स नॉट लाइक कि ये एक रिवीजन सीरीज़ है, ये डेली बेसिस के टॉपिक्स हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है। Prelims gyan series की अगर हम बात करें तो आ, कहीं ना कहीं ये पब्लिश होते हैं, from there I pick this topics और फिर आपके लिए जो नोट्स है वो प्रिपेयर होता है। अब इसमें देखो आ, आज के जो टॉपिक्स हैं, पहला जैसे टॉपिक आप you can see that is flash flash drought क्या होता है। फ्लैश ड्रॉट, फ्लैश मतलब कोई भी चीज़ बहुत तेज़ी से होना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये बहुत तेज़ी से, लाइक ये जो ड्रॉट है, ये ड्रॉट स्टार्ट और बहुत तेज़ी से इंटेंसिफाई, मतलब तेज़ी से शुरू होगा और तेज़ी से जो है ये आपका इंक्रीज होगा, इंटेंसिफाई विद इन लाइक हफ्ते में, महीने के अंदर बहुत तेज़ी से ये आपका इंक्रीज होगा। व्हेन यू टॉक अबाउट, तो यहाँ पे देखो इसके पीछे जो फैक्टर है, जो फ्लैश ड्रॉट है, इसके पीछे जो कॉज है, एक तो मान लो बहुत ज़्यादा, बहुत कम बारिश, प्रेसिपिटेशन, और दूसरा फैक्टर इसके लिए जो है वो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होना, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होना। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक टर्म आप याद रखो जो इससे फ्लैश ड्रॉट से रिलेटेड होती है, उसे हम कहते हैं इवापोरेटिव डिमांड। ये टर्म यूज़ होता है जिसे कहा जाता है इवापोरेटिव डिमांड। इसका मतलब क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका आपका सॉइल है, इस सॉइल में एक पेड़ पौधा लगा हुआ है, इस पौधे में पत्तियां हैं, तो आ, क्या होता है कि सॉइल में अगर जितना भी मॉइस्चर होगा, अगर मॉइस्चर होगा तो वो मॉइस्चर सॉइल के रूट, सॉइल से रूट, प्लांट के रूट में, रूट से ऊपर के जाते हुए, और छोटे छोटे पोर्स होते हैं इनमें, छिद्र होते हैं आप मानो, जिसे कहा जाता है स्टोमेटा। उसके माध्यम से जो पानी है वेपर के फॉर्म में और बाहर चला जाता है। ये प्रोसेस को हम ट्रांसपिरेशन कहते हैं, इस प्रोसेस को ट्रांसपिरेशन कहते हैं। तो यहाँ आप याद रखो कि बाहर जितना अधिक टेम्परेचर होगा उतना अधिक ट्रांसपिरेशन होगा, इसका मतलब उतना अधिक इवापोरेटिव डिमांड होता है। तो जितना हाई टेम्परेचर होगा उतना हाई इवापोरेटिव डिमांड होगा, इवापोरेटिव डिमांड होगा, और जितना इवापोरेटिव डिमांड होगा उतना ज़्यादा सॉइल से मॉइस्चर आपका एटमॉस्फेयर में चला जाएगा। सो, इससे क्या होगा कि तुरंत अगर टेम्परेचर बहुत तेज़ी से हाई है तो उसमें तुरंत देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी, बहुत ज़्यादा ये पॉसिबिलिटी होती है कि फ्लैश ड्रॉट हो जाए, मतलब पूरा सॉइल का जो मॉइस्चर है वो पेड़ है, पौधे और भी नॉर्मल जैसे सूरज की रोशनी से, गर्मी से पानी तुरंत जो है इवापोरेट होगा। और उसके पीछे जो एक फैक्टर बताया गया है वो उसे बोला गया है जो फैक्टर आपको बताया गया है उसे इवापोरेटिव डिमांड का कंटेक्स्ट भी आपका दिया गया है, ये आपको ध्यान में रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा देखते हैं, दूसरा टॉपिक देखते हैं, इस पर एक रिसर्च आई है जिसे हम कहते हैं hybrid storm. ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, hybrid storm. इसको समझने के लिए जैसे अगर हम स्ट्रॉम या साइक्लोन शब्द की बात करते हैं तो जनरली जो हमने पढ़ा हुआ है अभी तक, कई बार मैंने डिस्कस भी किया, जैसे मान लो ये इक्वेटर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, 23 and half degree north, 23 and half degree आपका साउथ आपका ये है, और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कैप्रिकॉन और बीच में इक्वेटर है। तो जनरली जो साइक्लोन्स आपके इन कंडीशंस में बनते हैं एक्सेप्ट जीरो टू फाइव डिग्री तक, कमेंट सेक्शन में बताओ जीरो से फाइव डिग्री पे क्यों नहीं बनता, अभी कुछ दिन पहले हमने डिस्कस किया था। तो ये जो साइक्लोन्स होते हैं इनको हम बोलते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन। एक साइक्लोन होता है जिसे हम बोलते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो ये आपकी कैटेगरी होती है, जैसे मान लो ट्रॉपिकल साइक्लोन में हरिकेन्स भी आ जाते हैं, आ, आपके हरिकेन्स बेसिकली अटलांटिक ओशन में और ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में है, टाइफून्स आ जाते हैं, ये भी इस कैटेगरी के अंदर आते हैं टाइफून्स। और इनको बनने के लिए जो कंडीशन चाहिए होती है लगभग 27 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर और आपका मॉइस्चर की सप्लाई इनको चाहिए होती है। तो ये कंडीशंस आपकी ट्रॉपिकल कंडीशंस, मतलब यहाँ से लेके ये कंडीशन जो है यहाँ मिलती है, इसलिए जनरली ये साइक्लोन्स यहाँ बन, आपके बनते हैं। इसी तरीके दूसरे होते हैं जिसे हम सब ट्रॉपिकल बोलते हैं। सब ट्रॉपिकल में बेसिकली एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आपको याद रखना कि इसमें फ्रंट का फॉर्मेशन होता है, मतलब इधर से ठंडी हवाएं आ रही है, इधर से गर्म हवाएं आ रही हैं, दोनों मिलती हैं तो दोनों का जो ट्रांजिशन इलाका है उसे फ्रंट बोलते हैं। तो यहाँ से मान लो आपकी जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से आपकी गर्म हवाएं आती हैं, इधर से ठंडी हवाएं आती हैं, तो यहाँ पे मिलेंगे तो आपका फ्रंट बनता है। और ये फ्रंट जो है एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन के बनने के लिए रिस्पॉन्सिबल आपका होता है, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन के बनने के लिए, ये ध्यान में रखना है। इसका जो मूवमेंट होता है जनरली ईस्ट से वेस्ट की तरफ होता है, और इसका जो होता है होता है वेस्ट से ईस्ट की तरफ होता है, जो extra tropical cyclone west to east. और ये जो है extra tropical cyclone basically land में भी फॉर्म हो सकता है, वाटर में भी फॉर्म हो सकता है, ये जनरली वाटर पे ही फॉर्म होता है। ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है। अब एक दूसरी कैटेगरी जो आपकी हाईलाइट की गई है उसे कहा गया है, उसे बोला गया है hybrid cyclone, hybrid storm. Hybrid storm में क्या है कि दोनों ही ट्रॉपिकल साइक्लोन और एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल जो साइक्लोन है, मतलब ट्रॉपिकल साइक्लोन और एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन, मतलब ये और ये दोनों के फीचर्स आपके प्रेजेंट हैं। सो, ये जो साइक्लोन्स हैं, आप कह सकते हैं कि इनमें इनमें एक तो क्या है, अगर ये आ, इनकी अगर हम बात करें तो एक तो इसमें फ्रंट का फॉर्मेशन नहीं होता है, फ्रंट का फॉर्मेशन नहीं होता है, और दूसरा आपका जो एक फीचर होता है सब ट्रॉपिकल जो साइक्लोन में, इनमें वो है कॉन्ट्रास्टिंग टेम्परेचर। कॉन्ट्रास्टिंग टेम्परेचर मतलब एक जगह ठंडा एक जगह गर्म, तो कॉन्ट्रास्टिंग टेम्परेचर वाला फीचर होता है, फ्रंट का फॉर्मेशन भी नहीं होता है। तो इसमें क्या है कि दोनों के थोड़े थोड़े फीचर्स हैं, इसे बोलते हैं hybrid storm. और इसमें एक बड़ा जो एरिया है इस पर we can say larger wind field होती है, इसका जो विंड एक्सपेंशन है, विंड फील्ड है, वो भी आपकी लार्ज होती है, लार्ज विंड फील्ड होती है। तो ये फैक्ट्स आपको ध्यान। तो अभी देखो hybrid storm के ऊपर एक आपकी रिसर्च आई है, उसी पर बेस्ड ये जो डिस्कशन है, लाइक वी आर डिस्कसिंग। तो इसमें आप ये मत सोचना कि इसका रिवीजन, आप में से कई लोग ये सोच के इसको कर नहीं रहे होंगे कि अरे यार ये तो रिवीजन सीरीज है। ठीक है, ये टॉपिक आपके रिवीजन भी है, लेकिन आप ये मानो कि ये डेली बेसिस का है टॉपिक है, जितने भी टॉपिक पब्लिश हो रहे हैं ना डेली बेसिस के टॉपिक्स हैं। फिर देखो एक सुका पैका रिवर है, ये आपके geography की कंटेक्स्ट में इंपॉर्टेंट है, ये भी geography का टॉपिक है। देखो प्रयास इस सीरीज में सिर्फ यही है कि खासतौर से geography environment साइंस के एरिया के टॉपिक बढ़िया तरीके से कवर किए जाए। तो सुका पैका रिवर की अगर बात करोगे तो ये महानदी रिवर है, उसकी एक डिस्ट्रीब्यूटरी, महानदी महानदी रिवर की ये डिस्ट्रीब्यूटरी है, इसे डिस्ट्रीब्यूटरी कंसिडर किया जाता है। डिस्ट्रीब्यूटरी का मतलब होता है जैसे ये रिवर है, इसको छोड़ के जो रिवर जाती है, कोई रिवर ज्वाइन करेगी तो उसे ट्रिब्यूटरी बोलते हैं, कोई छोड़ के जाती है उसको डिस्ट्रीब्यूटरी बोलते हैं। अब इसमें क्या होता है कि ये रिवर लोकेटेड कहाँ पे, उड़ीसा में है। अब इसमें देखने को क्या मिला, इट वॉज मतलब फाउंड कि एक गांव था, उस गांव के पास से रिवर जाती थी, तो इस रिवर की वजह से फ्लड ना आए तो बहुत समय पहले नाइनटीन फिफ्टीज़ में इसमें ऐसा एम्बैंकमेंट बना दिया गया। तो धीरे धीरे फिर क्या हुआ, ये सारी चीज़ें जैसे आप देख रहे हो ना, पूरी रिवर ख़त्म हो गई, इसमें ये सब ऐसे ये सब एल्गीज और ये सब चीज़ें उग गई और पानी इकट्ठा एक जगह हो गया, मतलब पूरी की पूरी रिवर डेथ की तरफ चली गई, जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट थी और रिवर इसमें वाटर भी अच्छा खासा था। तो इसको रिवा-, इसके रिवाइवल के लिए भी एक प्रोजेक्ट पास किया गया है इसके। तो इसके आ, ये जो रिवर की हालत है उसके पीछे जो रीज़न आप देखोगे वो बेसिकली हालत इसलिए है because of the step taken in nineteen fifties, इस वजह से इसकी, तो इसके रिवाइवल के लिए जो है अभी स्टेप आपका लिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं अलामेनिया मल्टीफ्लोरा। अलामेनिया मल्टीफ्लोरा फ्लोरा जैसे आप ये देख रहे हो, ये एक हर्ब है, एक प्रकार का हर्ब है जो कि लगभग 60 सेंटीमीटर तक हाइट तक ये ग्रो करती है। इसकी नई स्पेसीज जो है वो आपकी मिली है। इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर रखा जाता है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर रखा जाता है और इसमें मई से सितंबर के महीने तक आपकी फ्लावरिंग एंड ऑल होता है। तो इसमें भी लेटेस्ट स्पीसीज पाई गई है, इसलिए ये न्यूज़ में है। Lothal पर भी अभी आपका स्टेप लिया गया, तो यहाँ पे हम अगर आप देखोगे तो lothal, तो यहाँ पे lothal की बात किया जाए तो lothal बेसिकली पोर्ट सिटी थी, पहले के टाइम पे पोर्ट सिटी थी। पोर्ट सिटी ख़ास तौर से इंडस वैली सिविलाइजेशन के कंटेक्स्ट में गुजरात में इस समय ये आपकी लोकेटेड है। गुजरात सिटी में लगभग ये दो हज़ार, टू थाउजेंड टू हंड्रेड बी सी में ये आपकी बनी थी और इम्पॉर्टेंट ट्रेड सेंटर भी था, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक ट्रेड सेंटर भी थी। और ये जो डिस्कवर की गई थी एस आर राव के द्वारा, एस आर, एस आर राव जो है उनके द्वारा की गई थी। और ये कहा गया कि वर्ल्ड की अर्लीस्ट नोट डॉक है। डॉक का मतलब जहाँ पे आ, मतलब एक प्रकार से यू कैन से कि जो कोई भी चीज़ें मूव कर रही हैं पानी में तो वहाँ पे पार्क होती हैं, या फिर आप कह सकते हैं जैसे जहाँ शिप रुकती है, जो कि जो कि इसको ये कनेक्टिविटी स्टैब्लिश करती थी साबरमती रिवर के साथ बहुत समय पहले, साबरमती रिवर। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं जो हमें पता होना चाहिए। ये अभी न्यूज़ में है, lothal भी आपका न्यूज़ में है, that is the reason we are discussing. So this session was presented by me, my name is saurabh pandey. Unacademy में आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अभी नवंबर का करंट अफेयर का कोर्स चल रहा है। I am going to launch science and tech course also. उसके अलावा आपका क्रैश कोर्स करंट अफेयर्स के लिए भी आएगा। इससे और भी कई सारे कोर्सेस हैं, तो आपको करना कुछ नहीं है, Unacademy डॉट कॉम में जाना है, उसके बाद U P S C C S C select करना है और कोड डाल देना है जो कि है SPLIVE और ज्वाइन कर लेना। देखते अमाउंट रिड्यूस हो जाएगा। इसके अलावा आपका पॉलिटी, हिस्ट्री, geography, इकोनॉमी जितने दूसरे सब्जेक्ट्स हैं उन सभी को आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। सो आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर से बताएं। So thank you everyone, thank you.